नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल एक्सपायरी के दिन मार्केट 12 जनवरी को कहां पे कामकाज करेगी। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट में कहां पे आज कामकाज हुआ। दोस्तों, मार्केट ने पहले तो हमें एक फ्लैट ओपनिंग दी। फ्लैट ओपन होते ही मार्केट ने पहले ही 15 मिनट के अंदर इमीडिएटली एक बहुत ही ज़बरदस्त लेवल हमें यहाँ पे दिखा दिया निफ्टी के अंदर और अपने दिन का लो लगा दिया 17,824 के आसपास। मतलब अगर आप यहां से यहां तक मार्केट में लेवल नोटिस करेंगे, आप देखेंगे मार्केट में तो आपको समझ आएगी कि पहले 15 मिनट के अंदर मार्केट ने आज जो फॉल दिखाई वो तकरीबन 116 पॉइंट की थी। मतलब 116 पॉइंट मार्केट अपने दिन के हाई 17,937 से गिरी। दोस्तों, इस फॉल के बाद इमीडिएटली मार्केट ने एक जबरदस्त पुल बैक लिया। मतलब अगर आप इस पॉइंट को नोटिस करोगे तो यहां पर यहां पर आपको एक चीज नजर आएगी कि ये जो कैंडल बनी ग्रीन, इस कैंडल की जो साइजिंग थी वो तकरीबन 103 पॉइंट की कैंडल थी और इस कैंडल में बहुत लोग ट्रैप भी हुए होंगे। इसके बाद फिर मार्केट में इतनी वॉलेटिलिटी नजर आई, मार्केट फिर नीचे आया, नीचे आने के बाद फिर मार्केट ने पुल बैक लिया, पुल बैक लेने के बाद डब्ल्यू पैटर्न बना और फिर मार्केट जाकर सीपीआर में अटक गई और फिर दिन का हाई 17,976 मार्केट ने लगा दिया। इसी पॉइंट से मार्केट में रिजेक्शन मिली। रिजेक्शन मिलने के बाद फिर मार्केट यहां पर धीरे धीरे पुल बैक लेते हुए नीचे की तरफ एक जर्नी में चल पड़ा। अब अगर आप नोटिस करोगे मार्केट के अंदर आपको एक ये सपोर्ट, एक trend lines की, ये जो मैंने यहां पर ड्रॉ की हुई है, और ऊपर की तरफ यहां पर आपको रेसिस्टेंस ये नजर आ रही है। अब मार्केट कल कहां पर कामकाज कर सकती है? देखिए, कल मार्केट में एक्सपायरी डे है, तो जितने भी सेफ ट्रेडर्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी, मतलब सिर्फ और सिर्फ 19 जनवरी इस सीरीज में ही ट्रेड कीजिएगा, करंट सीरीज में पंगा मत लीजिए। अब देखते हैं ग्लोबल मार्केट्स में कहां पे कामकाज हो रहा है। अगर हम सबसे पहले ग्लोबल मार्केट्स में डाउ जोन्स की बात करें तो डीजेआई इस टाइम पर वीडियो बनाते समय तकरीबन 56 पॉइंट, 56 पॉइंट प्लस में है। अगर हम एनडीएक्स की बात करें नैस्डैक की, तो नैस्डैक इस टाइम पर वीडियो बनाते समय तकरीबन 60 पॉइंट प्लस में। अगर हम स्टैंडर्ड एंड पुअर इंडेक्स की बात करें तो वो इस टाइम पर तकरीबन 17 पॉइंट प्लस में है। और अगर हम एसजीएक्स निफ्टी की बात करें तो एसजीएक्स निफ्टी भी यहाँ वीडियो बनाते समय सिर्फ प्लस टेन पॉइंट्स। मतलब यहाँ पर सभी इंडाइसेस आपको फ्लैट नजर आ रहे हैं और ये आपको एक इंडिकेशन देता है कि Nifty 50 कल फ्लैट ओपन मार्केट में कर सकती है।
अब अगर फ्लैट ओपन मार्केट करती है तो डेफिनेटली देखिए ये कल का बहुत ही नैरो सीपीआर है मार्केट के अंदर, और नैरो सीपीआर होने की वजह से मार्केट में बहुत ज़बरदस्त चांसेस हैं कि मार्केट इसका ब्रेकडाउन इसके नीचे या इसका ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दे। बैंक निफ्टी में कंजेशन है, निफ्टी में बहुत अच्छे यहाँ पर सेंटिमेंट्स बन रहे हैं। अब अगर मार्केट में ऐसा कुछ होता है तो डेफिनेटली आपको क्या करना है, आपको 17,940 इस लेवल के ऊपर मार्केट निकलते ही कॉल की पोजीशन में बैठना है। टारगेट फिर आपके ऊपर की तरफ 18,000 और फिर आपके साथ-साथ तकरीबन 18,050 तक के भी हो सकते हैं। शॉर्ट कवरिंग मार्केट में ऊपर की तरफ बड़े आराम से आ सकती है। अगर मार्केट इस लेवल का ब्रेकडाउन देता है तो फिर ज़बरदस्त लेवल्स नीचे में आपको मिलेंगे। यहाँ पर इस केस में आपको 17,880 इस लेवल के टूटने के बाद ही एक पुट पोजीशन में बैठना है। टारगेट्स नीचे की तरफ आपके पास 17,825 और 17,775 तक के भी हो सकते हैं। सो दोस्तों, लाइव स्ट्रीम को देखते रहें, मार्केट को कल देखते रहें, बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूं आप उसका भरपूर फायदा उठा सकते हो। वीडियो अगर पसंद आई होगी तो कमेंट करके बताइएगा, लाइक का बटन प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.